टीम और कॉन्ट्रैक्ट से बाहर निकाला, फिर भी Iyer को Rohit और jayshah ने अवार्ड से नवाजा। भारतीय टीम मैनेजमेंट के इस कृत्य ने भारतीय cricket प्रशंसकों को हैरान कर डाला। जी हां, अगर हम बात करें गुरु shreyas Iyer की, तो भारतीय टीम मैनेजमेंट उनसे नाराज चल रही थी, कोच नाराज चल रहे थे, कप्तान नाराज चल रहे थे, इवन भारतीय टीम के चीफ सेलेक्टर अजीत आगरकर भी shreyas Iyer से नाराज चल रहे थे, जिसका खामियाजा shreyas Iyer ने भुगता। पहले दूसरे टेस्ट मुकाबले के बाद उनको टीम से बाहर किया गया। वहां पर कई कारण बताए गए कि भैया कुछ कह रहे थे फॉर्म नहीं है, कुछ कह रहे थे बैक स्टिफनेस है। फिर पता चला कि shreyas Iyer ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट ही खो दिया है। वहां पर पुख्ता हो गया कि सब कोई shreyas Iyer से नाराज है। लेकिन इंडिया वर्सेस इंग्लैंड की श्रृंखला समाप्त होने के बाद भैया shreyas Iyer के लिए खुशखबरी आई है, बड़ी खुशखबरी आई है। वो खुशखबरी ड्रेसिंग रूम से आई है और जो टीम मैनेजमेंट ने ये कृत्य दिखाया है shreyas Iyer के प्रति, जो उदारता दिखाई है shreyas Iyer के प्रति, भैया इस कृत्य ने भारतीय cricket प्रशंसकों को हैरान कर डाला है। लेकिन shreyas Iyer के लिए भैया ये बड़ी बात है, अहम बात है और खुशखबरी वाली बात है। बात करें भारतीय टीम के ड्रेसिंग रूम में जो कुछ घटनाक्रम हुआ उसकी, तो आपको भी पता है कि ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 के दौरान एक प्रथा चली थी भारतीय ड्रेसिंग रूम में कि जो जो खिलाड़ी फील्ड पर अच्छा प्रदर्शन करेंगे, जी जान लगाएंगे, मेहनत दिखाएंगे, भैया उनको अवार्ड से नवाजा जाएगा। क्योंकि अगर हम बात करें cricket मैदान पर तो वहां पर player of the match अवार्ड दिया जाता है, वहां पर छक्के चौके मारने के लिए अवार्ड दिया जाता है, लेकिन फील्डिंग का कोई अवार्ड नहीं होता है, जिस कारण से एक नया रिचुअल भैया भारतीय टीम मैनेजमेंट ने शुरू किया, जिससे खिलाड़ियों को प्रेरणा मिल पाए कि वो फील्ड पर अच्छा खासा प्रदर्शन करें, फील्डिंग बेहतर करें और फिर ड्रेसिंग रूम में जब उनका सम्मान होगा तो वो उसकी अलग अपने आप में पहचान बनती है। और वो जो ओडीआई वर्ल्ड कप वाली प्रथा थी, इस श्रृंखला के समाप्ति होने के बाद भी जारी रखा गया। और यहां पर भैया shreyas Iyer का नाम tdilip, जो कि फील्डिंग कोच हैं भारतीय टीम के, उन्होंने लिया और सबसे पहले लिया। अगर हम tdilip के statement की बात करें तो गुरु उन्होंने साफ तौर पे मेंशन किया कि shreyas Iyer ने खेले गए पहले दो मुकाबलों में जी जान लगाया, मेहनत की, फील्डिंग से रंग जमाया, कई अच्छे अच्छे कैचेस पकड़े और जो बेन स्टोक्स का दूसरे मुकाबले में उन्होंने रन आउट किया वो टर्निंग पॉइंट था पूरे मुकाबले का, जिस वजह से हम मुकाबले में वापसी कर पाए। तो shreyas Iyer के लिए खूब जोरदार तालियां भी ड्रेसिंग रूम में बजी।
और ड्रेसिंग रूम से यह संदेश जो shreyasiyer के लिए गया है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि यह बताता है कि अभी shreyasiyer के लिए पूरे दरवाजे बंद नहीं है, क्योंकि shreyasiyer ने रणजी ट्रॉफी भी खेलना शुरू कर दिया है। जो बीसीसीआई ने एक भैया रखा हुआ है, क्या कह सकते हैं आप, शर्त कि आपको जाकर खेलना ही है रणजी ट्रॉफी, उस शर्त की भी पूर्ति shreyasiyer ने कर दी है। तो जिस कारण बीसीसीआई अब उनसे बहुत खफा नहीं है, ना ही टीम मैनेजमेंट खफा है, ना Rohitsharma खफा है, ना कोच द्रविड़ खफा है, और सबने shreyasiyer के लिए ताली बजाई, एकजुट एकजुटता से ताली बजाई, सब shreyasiyer के लिए खुश थे। यह भी मेंशन किया गया कि shreyasiyer मौजूद नहीं है, लेकिन फिर भैया अब दरवाजे खुलते हुए नजर आ रहे हैं, टीम मैनेजमेंट उनसे खुश होती हुई नजर आ रही है और चीजें अब अच्छी shreyasiyer के लिए होती चली जा रही हैं भारतीय ड्रेसिंग रूम में। वहीं अगर बात करें अन्य अवार्डों की, तो भैया यहां पर अवार्ड तो नहीं जीता, लेकिन स्पेशल मेंशन shreyasiyer को किया गया। वहीं बेस्ट फील्डिंग का अवार्ड rohitsharma और shubmangill को दिया गया। साथ साथ sarfarazkhan, रजत पाटीदार, shubmangill, ऐसे युवा खिलाड़ियों की भी खूब चर्चा हुई, उनकी भी तारीफ की गई, लेकिन जो अवार्ड मिला वो Rohit और shubmangill को मिला। एक नया अवार्ड भी इस पूरे भैया कार्यक्रम के दौरान tdilip ने दिया, वो रिलेंटलेस क्रिकेटर का अवार्ड पहली बार ये ड्रेसिंग रूम में दिया गया और ये पहली बार जो विजेता रहे इस अवार्ड के वो kuldeepyadav रहे गुरु। जी हां, kuldeepyadav को रिलेंटलेस क्रिकेटर का अवार्ड मिला, यानी कि उन्होंने जी जान लगाया, मेहनत किया, गेंद और बल्ले दोनों से प्रभावित किया, जिस वजह से उनको ये अवार्ड दिया गया। यानी कि जो बल्ले से उन्होंने हार नहीं मानी, अपने बल्लेबाजी में जो इंप्रूवमेंट करके इस श्रृंखला में दिखाया है भारतीय टीम को, भैया हर मुकाबले में अपने बल्ले से मैच में बनाए रखा है kuldeepyadav ने, जिसके चलते रिलेंटलेस अवार्ड tdilip ने kuldeepyadav को दिया है। तो ये जो छोटे-छोटे कृत्य अब भारतीय टीम ड्रेसिंग रूम में कर रही है, ये भारतीय खिलाड़ियों को प्रेरित करता है। खासकर जो फील्डिंग वाला अवार्ड है, ये भारतीय युवा लड़कों को प्रेरित करेगा कि अच्छे तरीके से फील्ड पर अपना जी जान लगाएं, क्योंकि ड्रेसिंग रूम में उसका एप्रिसिएशन होगा। फिर रिलेंटलेस अवार्ड भी अब शुरू हो गया है, तो जी तोड़ मेहनत खिलाड़ी अपने आप को इंप्रूवमेंट करने में भी लगाते रहेंगे। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि भैया shreyasiyer को ये जो खास तौर पे मेंशन किया गया है ड्रेसिंग रूम में, खास तौर पर उनकी चर्चा की गई है, तालियां उनके लिए बजाई गई है ड्रेसिंग रूम में, क्या इस ये साफ जाहिर होता है कि shreyasiyer के लिए दरवाजे खुल चुके हैं और ipl के बाद उनकी टीम इंडिया वापसी हो जाएगी? कमेंट में अपना राय जरूर दागिएगा। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।